क्या साजिद खान को बचाने के लिए Makers ने cancel किया इस हफ्ते का Nomination? सोशल मीडिया पर लोगों का फूटा गुस्सा, कहा उसे ही ट्रॉफी दे दो। वेल, क्या है पूरा माजरा, आइए जानते हैं first india filmy की इस रिपोर्ट में। वेल, Salman Khan की reality show Bigg Boss 16 के शुक्रवार का वार के एपिसोड का इंतजार दर्शक बड़े ही बेसब्री से कर रहे हैं। इस एपिसोड में Salman Khan एक बार फिर सभी Contestants को फटकार लगाते हुए दिखाई देंगे। Salman Khan ने Tina Datta और Shalin Bhanot के रिश्ते की धज्जियां उड़ा दी हैं। वहीं Salman Khan ने यह भी कह दिया है कि शालीन और टीना का रिश्ता फेक है। जबकि दूसरी ओर इस हफ्ते सात Contestants नॉमिनेट हुए हैं। ऐसे में हर कोई ये जानने के लिए बेताब है कि कोई इस हफ्ते घर से बेघर होगा या नहीं। आपको बता दें कि इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए Tina Datta, Shalin Bhanot, Archana Gautam, Sajid Khan, Sumbul Touqueer Khan, Sreejita De और Soundarya Sharma नॉमिनेट हुए हैं। ऐसे में अब जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अनुसार घर में इस हफ्ते कोई भी Nomination नहीं होने वाला है। इस खबर के सामने आने के बाद लोगों ने Makers को लताड़ लगाते हुए कहा है कि जब भी साजिद खान घर से बाहर होने के लिए नॉमिनेट होते हैं उस हफ्ते सारे Contestants safe हो जाते हैं। वेल, यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि कई बार ऐसे आरोप लगे हैं कि Makers हमेशा साजिद खान को बचाने के लिए कोई ना कोई चाल चल देते हैं। इससे पहले भी हमने कई बार देखा है कि जब जब साजिद खान नॉमिनेट हुए हैं तब तब या तो वोटिंग लाइंस बंद कर दी गई हैं या तो किसी और वजह से Nomination cancel हो गया है। आपको बता दें कि बीते एपिसोड में Bigg Boss ने सभी घर वालों को एक बार राशन पाने का मौका दिया था। इस दौरान Bigg Boss ने सभी Contestants में से किन्हीं दो सदस्यों को बचाने के लिए कहा था। अगर घर वाले ये करने में सफल हो जाते तो उन्हें राशन मिल जाता, लेकिन Archana Gautam ने अपनी सूझबूझ से पूरा गेम ही पलट दिया और घर का पूरा राशन सभी को गंवाना पड़ा। यहाँ तक कि इस टास्क को भी रद्द कर दिया गया, जिसके बाद जो भी कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड थे वो नॉमिनेटेड ही रह गए। अब ऐसे में जिस तरह से खबरें आ रही हैं कि साजिद खान को बचाने के लिए Makers ने ये चाल चली है, उस पर आपकी क्या राय है, हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। एंटरटेनमेंट की दुनिया से जुड़े हर एक लेटेस्ट खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।